नमस्कार दोस्तों, मैं हूं परवीन और आप देख रहे हैं हमारे चैनल YouTube hindi। तो देखिए दोस्तों, आज की वीडियो में हम हरियाणा के पंचकूला ज़िले के बारे में पढ़ने जा रहे हैं और मैंने इस वीडियो में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस इंक्लूड किए हैं ताकि आपका कोई भी क्वेश्चन छूटे ना और आप अच्छे से अपने जो टेस्ट हैं उनको क्लियर कर सकें। तो चलिए बिना देरी किए हुए आज की वीडियो हम स्टार्ट कर लेते हैं। तो देखिए, पंचकूला के अंदर, हरियाणा के अंदर जो सबसे ज़्यादा वन है यह पंचकूला में ही पाए जाते हैं। पंचकूला की स्थापना 15 अगस्त सन उन्नीस सौ पचानवे को की गई थी और, और पंचकूला के अंदर हरियाणा का ही नहीं बल्कि एशिया का सबसे बड़ा कैक्टस गार्डन स्थित है। और अगर हम मैप में देखें पंचकूला, तो हरियाणा के मैप में पंचकूला यहाँ पर स्थित है, बिल्कुल ऊपर ये रहा, ठीक है। तो चलिए इसके बाद हम देख लेते हैं पंचकूला की जनसंख्या। पंचकूला की जनसंख्या है पाँच लाख अट्ठावन हज़ार आठ सौ नब्बे और जो लिंगानुपात है वो आठ सौ तिहत्तर है और जो साक्षरता दर है वो अट्ठासी पॉइंट आठ आठ प्रतिशत है। और जो उपमंडल हैं यह हैं पंचकूला और कालका, और जो उप तहसील हैं यह बरवाला, मोरनी और रायपुरानी है। और जो खंड हैं यह बरवाला, पिंजौर, मोरनी और रायपुरानी है। और जो जनसंख्या घनत्व है यह 625 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। तो चलिए अब देख लेते हैं हम पंचकूला के नामकरण से संबंधित कुछ बातें। यहाँ के दो मंदिरों में से एक मंदिर पटियाला रियासत के राजा करम सिंह ने 1861 ईस्वी में बनवाए थे। उस समय इसका नाम पंचपुरा था, जो बाद में चेंज होकर पिंजौर के नाम से जाना जाने लगा। कुछ मान्यताओं के अनुसार यहाँ पर पांच कूप अर्थात पांच झरने होने के कारण भी इसका नाम पंचकुला पड़ गया। पंचकुला का नाम पंचपुरा पृथ्वीराज द्वितीय के हांसी अभिलेख से भी मिला है। कालका का प्राचीन नाम कालकुट है। पिंजौर राजा विराट की राजधानी रह चुका है, इसलिए इसको विराट नगर भी कहते हैं। पंचकुला को 360 बावड़ियों का कस्बा भी कहा जाता है। पंचकुला, मोहाली तथा चंडीगढ़ को ट्राई सिटी के नाम से भी जाना जाता है। पंचकुला को नहरों का शहर भी कहा जाता है। पंचकुला को हिमाचल प्रदेश का सिरमौर व सोलन जिला भी कहा जाता है। पंचकुला के टोहाना जिले को नदियों का शहर भी कहा जाता है। रायपुर को नैनो सिटी के नाम से जाना जाता है, तो इस चीज़ का ध्यान रखिए। तो चलिए अब हम देख लेते हैं पंचकुला के इतिहास से संबंधित कुछ बातें। पंचकुला की स्थापना 15 अगस्त सन उन्नीस सौ पचानवे को सत्रहवें जिले के रूप में हुई थी। इस जिले के उत्तर और पूर्व में हिमाचल प्रदेश, दक्षिण में अंबाला और पश्चिम में चंडीगढ़ व पंजाब लगते हैं। पिंजौर मुगल बाग के लिए जाना जाता है, जिसे सत्रहवीं सदी में फिदा ए खान के द्वारा बनवाया गया था। आधुनिक काल में इस बाग को पटियाला के महाराजा यादविंदर सिंह की याद में यादवेंद्र गार्डन के नाम से जाना जाता है।
इसके बाद है पंचकुला के अंदर सर्वप्रथम जो चीज़ें हुई हैं वो हम देख लेते हैं। हरियाणा राज्य की सबसे कम जनसंख्या इसी ज़िले के अंदर है। इसकी जनसंख्या पाँच लाख अट्ठावन हज़ार आठ सौ नब्बे है। हरियाणा राज्य में सबसे अधिक वनों की जो संख्या है वो भी इसी राज्य में पाई जाती है। यहाँ पर वनों का विस्तार 400 वर्ग किलोमीटर है। इसके बाद है हरियाणा में सबसे कम पक्की सड़कों की जो लंबाई है यह भी पंचकुला में ही है। सबसे कम पशुधन भी पंचकुला में ही है। सबसे कम भैंस वाला जिला भी पंचकुला ही है। हरियाणा में सबसे ज़्यादा पहाड़ी का जो विस्तार है यह भी पंचकुला में ही है। हरियाणा में सबसे ज़्यादा जो अभ्यारण्य है वह भी पंचकुला में ही स्थित है। इसके बाद है एचएमटी फैक्ट्री को सबसे पहले अंबाला में शुरू किया गया था, लेकिन बाद में इसे पंचकुला में खोला गया था। वर्तमान में यह फैक्ट्री बंद हो चुकी है, वह इसका मुख्यालय बेंगलुरु के अंदर स्थित है। इसके बाद है हरियाणा में सबसे ज़्यादा जो वन है यह पंचकुला में ही है। यहाँ पे वनों की संख्या इकतीस पॉइंट चालीस प्रतिशत है, परंतु हरियाणा में सबसे ज़्यादा सघन वन है यह यमुनानगर में है। तो चलिए इसके बाद हम देख लेते हैं पंचकुला के एक महत्वपूर्ण पर्यटक स्थलों के बारे में। तो सबसे पहले है पिंजौर का यादवेंद्र उद्यान। पिंजौर के यादवेंद्र उद्यान को उत्तरी भारत का नंदनवन भी कहा जाता है। इसके बाद है मोरनी हिल्स। यह हरियाणा का एकमात्र खूबसूरत हिल स्टेशन है। शिवालिक गिरिमाला में स्थित मोरनी नाम का पहाड़ी क्षेत्र एक बेहद प्रसिद्ध लोकप्रिय पर्यटक स्थल है। मोरनी पहाड़ियों में स्थित कारोह हरियाणा राज्य का सबसे ऊंचा स्थान है, जिसकी ऊंचाई 1514 मीटर है। इसके बाद है पिंजौर। यहाँ का मुगल गार्डन भारत के गिने चुने उद्यानों में से एक है, जिसका निर्माण 1661 में औरंगजेब के चचेरे भाई व पंजाब के गवर्नर फिदाई खान ने पंजाब विलय के उपलक्ष्य में करवाया था, जिसका विस्तृत विवरण वर्ष सन सोलह सौ छियानवे में मुंशी सुजान राय द्वारा लिखित किताब खुलास तू तवारीख में मिलता है। इसका पुराना नाम पंचपुरा है। इसे 360 बावड़ियों का शहर भी कहा जाता है। इसका और भी पुराना नाम विराटनगर है। तो चलिए इसके बाद देखते हैं। इसके बाद है कैक्टस गार्डन। कैक्टस गार्डन की स्थापना जे एस सरकारिया के द्वारा की गई थी। यह हरियाणा का ही नहीं बल्कि एशिया का सबसे बड़ा कैक्टस गार्डन है। यहाँ पर 3500 प्रकार की प्रजातियाँ पाई जाती हैं। इसके बाद है हर्बल पार्क। मोरनी की पहाड़ियों में हर्बल पार्क प्रस्तावित किया गया है। यहाँ पर 25,000 से अधिक औषधियाँ लगाई जाएंगी। यह दुनिया का सबसे बड़ा हर्बल पार्क बनाया जाएगा। इसके विकास में पतंजलि योगपीठ के द्वारा भी सहयोग किया जा रहा है। इसके बाद है गिद्ध संरक्षण एवं प्रजनन केंद्र। यह पंचकुला के अंदर ही स्थित है। यह हरियाणा का ही नहीं बल्कि पूरे भारत का एकमात्र गिद्ध प्रजनन केंद्र है। गिद्धों को प्राकृतिक सफाई कर्मी भी कहा जाता है। एशिया में सबसे ज़्यादा गिद्ध भारत में ही पाए जाते हैं।
इसके बाद है फिदाइन खां का गार्डन, इसे मुगल गार्डन भी कहते हैं। इसकी स्थापना सोलह सौ इकसठ में फिदाई खान के द्वारा की गई थी। फिदाई खान औरंगजेब का चचेरा भाई था। मुगल गार्डन का वर्णन सोलह सौ छियानवे में मुंशी सुजान राय द्वारा लिखित पुस्तक खुलास तू तवारिस के अंदर भी मिलता है। इसके बाद हम देख लेते हैं पंचकुला के महत्वपूर्ण धार्मिक स्थलों के बारे में। तो सबसे पहले है जैनेन्द्र जैन गुरुकुल। पंचकुला के सेक्टर 11 में स्थित यह गुरुकुल आज भी अपने समृद्ध इतिहास की गवाही देता है। इस गुरुकुल की स्थापना 12 फरवरी सन उन्नीस सौ उनतीस में स्वामी धनीराम व उनके शिष्य आचार्य कृष्णचंद के द्वारा की गई थी। इसके बाद है मनसा देवी मंदिर पंचकुला। चंडीगढ़ से लगभग 9 किलोमीटर दूर मनी माजरा के निकट शिवालिक पहाड़ियों के प्रथम शिखर पर सुशोभित माता मनसा देवी का प्रसिद्ध ऐतिहासिक मंदिर है। मनसा देवी मंदिर में उत्तर भारत के लोगों की काफ़ी मान्यता है। इसके बाद है काली माता मंदिर कालका। पहाड़ी क्षेत्र कालका में कालका शिमला मार्ग पर पहाड़ियों से घिरा काली माता मंदिर आस्था का केंद्र बना हुआ है। इसके अलावा भीमा देवी मंदिर भी है, इसे उत्तर भारत का खजुराहो का मंदिर भी कहा जाता है। इसके अलावा नाडा साहिब गुरुद्वारा भी पंचकुला में है, नाहन कोठी भी पंचकुला में है, ठीक है। तो चलिए अब हम देख लेते हैं पंचकुला के कुछ वन्यजीव अभ्यारण्य। तो देखिए पहला है रेड जंगल फाउल प्रजनन केंद्र, इसके बाद है खोल ए रैतान वन्यजीव अभ्यारण्य, इसके बाद है वीर शिकारगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य, इसके बाद है फीसट प्रजनन केंद्र और इसके बाद है चिड़िया प्रजनन केंद्र, ठीक है। तो ये प्रमुख अभ्यारण्य है जो पंचकुला में है। इसके बाद हम देख लेते हैं पंचकुला के बारे में कुछ महत्वपूर्ण खास बातें। घग्गर नदी कालका से हरियाणा में प्रवेश करती है। घग्गर नदी को पाकिस्तान में हकरा के नाम से जाना जाता है। हरियाणा में सिंचाई विभाग का मुख्यालय भी पंचकुला में ही स्थित है। H S S C, H P S C और एच आर साहित्य अकादमी का मुख्यालय जो है यह पंचकुला में ही स्थित है। पालतू पशु चिकित्सा केंद्र भी पंचकुला में ही है। टीचर होम बासठ लाख की लागत से पंचकुला में ही बनाया गया है। मोरनी की पहाड़ियाँ चीड़ के पेड़ व हर्ड के उत्पादन के लिए सबसे अधिक प्रसिद्ध है। मोरनी की पहाड़ियों के अंदर पथरीली मिट्टी पाई जाती है। हरियाणा राज्य का अभिलेखागार विभाग भी पंचकुला में ही है। पंचकुला में अंतर्राष्ट्रीय स्तर के संग्रहालय का निर्माण भी किया जा रहा है। पंचकुला हरियाणा का सबसे नवीनतम शहर माना जाता है। पंचकुला के अंदर दो विधानसभा सीटें हैं, एक तो कालका और दूसरी पंचकुला। पंचकुला में सबसे आधुनिक ढंग से फलों की खेती भी की जाती है। तो चलिए इसके बाद पंचकुला के प्रमुख मेले, तो यहाँ पर एक मेला लगता है आम मेला। यह पिंजौर में जून और जुलाई के महीने में लगाया जाता है। इसके बाद हम देख लेते हैं पंचकुला के प्रमुख व्यक्तियों के बारे में। तो सबसे पहले हैं अरुणा आसफ अली। ये कालका से संबंधित हैं और हरियाणा की एकमात्र ऐसी महिला हैं जिनको भारत रत्न से नवाजा गया है। इसके अलावा अंजुम सायर हैं, ये भी पंचकुला से हैं।
और पंचकुला की जो प्रमुख नदियां हैं वो घग्गर नदी, सिरसा नदी और कौशल्या नदी है। और पंचकुला के जो प्रमुख उद्योग हैं वह Panchkula urban state, HMT Pinjore और सूरजपुर औद्योगिक क्षेत्र हैं। तो देखिए दोस्तों, ये वीडियो हमारी यहीं पर ख़त्म होती है। अगर आप हमारी इस वीडियो की pdf चाहते हैं या फिर आप हमारी इस वीडियो की GK और भी पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट www.haryanadistt.com पर लॉगिन कर सकते हैं। इसका लिंक मैंने अपनी इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहां पर क्लिक करके हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं। तो दोस्तों, ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियो हम आपके लिए लेकर आते रहते हैं, तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। तो जल्दी ही मिलेंगे ऐसी ही एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।